नमस्कार, superstar classes में स्वागत है आपका। आज हम लोग history के topic Sikandar Alexander the great को डिस्कस करेंगे, जो किसी भी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण और मोस्ट इम्पोर्टेंट है। सिकंदर एक शक्तिशाली योद्धा था। वह पूरी दुनिया को विजित करना चाहता था। यही सपना लेकर वह दुनिया के कई देशों को रौंदता हुआ भारत की ओर अग्रसर होता है। दुनिया के कई देशों को, राजाओं को बुरी तरह से परास्त करने के बाद भारत में प्रवेश करता है। यहाँ इसका मुकाबला पोरस से होता है और भारत के कुछ भूभाग को भी जीत लेता है। लेकिन अंत में सिकंदर पोरस की बहादुरी और पराक्रम की वजह से भारत से वापस लौट जाता है और रास्ते में इसकी मृत्यु कहाँ हो जाती है? बेबीलोनिया में हो जाती है। आइए इस महत्वपूर्ण topic Sikandar Alexander the great को डिस्कस करेंगे और ये किसी भी एग्ज़ाम के लिए super TET, lekhpal, PCS and other exam के लिए बहुत ही मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है। यहाँ से एग्ज़ाम के लिए बहुत सारे अच्छे प्रश्न बनते हैं। तो स्टूडेंट्स आइए इसको डिस्कस करते हैं। सिकंदर का जो जन्म हुआ था तीन सौ छप्पन बीसी में हुआ था और ये हुआ कहाँ था? तो ये मकदूनिया में हुआ था, यूनान के मकदूनिया में हुआ था, जो एक छोटी रियासत थी। कैसी रियासत थी दोस्तों? छोटी रियासत थी। सिकंदर के पिता का नाम क्या था? तो सिकंदर के पिता का नाम था फिलिप। एग्जाम में पूछा जाता है सिकंदर महान के पिता का क्या नाम है? फिलिप। और जो कि कहाँ का शासक था? तो मकदूनिया का शासक था। देखिए सिकंदर के विषय में एक बहुत बड़ी बात जो स्टूडेंट्स को पता नहीं है, इनके गुरु का नाम क्या था? तो सिकंदर महान के गुरु का नाम था अरस्तु। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में कई बार पूछा गया प्रश्न है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। सिकंदर के गुरु का क्या नाम था? तो अरस्तु। आइए नेक्स्ट प्रश्न को डिस्कस करते हैं। भारत में सिकंदर किस रास्ते से प्रवेश करता है? ये ये कह सकते हैं वो किस दर्रे को पार करता हुआ इंडिया में प्रवेश करता है या भारत में प्रवेश करता है। तो ये पहली बार किस दर्रे को पार करता है? ये भारत में प्रवेश के दौरान खैबर दर्रे, जो कि पाकिस्तान में कहाँ पर है? पाकिस्तान की सीमा से लगा हुआ जो खैबर दर्रा होता है, चूँकि पाकिस्तान पहले भारत में था तो ये खैबर दर्रे से भारत में प्रवेश करता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछा गया है कि सिकंदर महान भारत में जो एंट्री करता है वो किस दर्रे से करता है? तो खैबर दर्रे से।
एक और बात जानिए कि भारत में पहली बार वो किस राजा के खिलाफ अभियान करता है, तो सिंधु नदी पार करके तक्षशिला के अम्बी राजा, जो वहाँ का शासक होता है अम्बी, यानी कहने का मीन्स है कि अम्बी के खिलाफ अभियान पहली बार सिकंदर करता है। लेकिन यहाँ पर होता क्या है कि जो तक्षशिला का शासक अम्बी होता है वो सिकंदर महान के आगे क्या कर देता है, आत्मसमर्पण कर देता है। आइए नेक्स्ट प्रश्न को डिस्कस किया जाए। सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न जो सबसे महत्वपूर्ण है, जो एग्जाम में कई बार पूछा गया, चाहे सुपर टेट हो आपका, या ये कह सकते हैं आने वाले एग्ज़ाम आपकी lekhpal हो गया, सुपर टेट हो गया, और SSC एग्ज़ाम्स हुई, या अदर PCS लेवल के एग्ज़ाम्स या Bank, इस तरह के बहुत सारे एग्ज़ाम्स में ये प्रश्न पूछा जाता है और कई बार प्रश्न आया हुआ है, इसलिए एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो पूछा जाता है कि जो सिकंदर महान ने जो भारत पर अभियान किया था तो मुख्य युद्ध कौन सा होता है? तो इसका मुख्य युद्ध होता है राजा पोरस के खिलाफ। और पोरस के साथ जो युद्ध होता है वो कब होता है? तो 326 बीसी में। कब होता है? 326 बीसी में। और ये युद्ध किस नदी पर लड़ा जाता है? आइए दोस्तों, तो ये झेलम नदी पर। किस नदी पर? झेलम नदी पर लड़ा जाता है। और इस युद्ध को व्यस्तता का युद्ध या इसी को हाइडे स्पीच का युद्ध भी कहते हैं। यहाँ पर कई सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न और कई तरीके से पूछे जाते हैं। पूछा जाता है पोरस और सिकंदर के बीच जो युद्ध लड़ा गया उस युद्ध को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे बोलते हैं हाइडे स्पीच के युद्ध के नाम से, या इसी को कहा जाता है व्यस्तता का युद्ध। और ये किस नदी पर लड़ा गया ये भी इम्पोर्टेंट है, तो झेलम नदी पर लड़ा गया। आइए नेक्स्ट प्रश्न की चर्चा करते हैं। इस युद्ध में सिकंदर की जीत होती है। पोरस कहने का मीन्स इस युद्ध में हार जाता है, लेकिन ये युद्ध बहुत बहादुरी के साथ पोरस लड़ता है। और अंत में जब ये पूछा जाता है, जब बंदी बना लेता है किसको, पोरस को, कौन, सिकंदर। और सिकंदर पूछता है कि एक आपके साथ कैसा व्यवहार किया जाए, तो पोरस जो चूँकि जो राजा पोरस होता है और काफ़ी हिंदू राजा होता है और युद्ध भी बहुत अच्छे तरीके से इसने लड़ा था, और ये कहता है कि जो एक राजा, जो एक योद्धा दूसरे के साथ, दूसरे योद्धा के साथ जैसा व्यवहार करता है वैसा व्यवहार मेरे साथ किया जाए। इस बात को सुनकर सिकंदर काफ़ी प्रभावित होता है पोरस से और उसके राज्य को वापस कर देता है। इस, इस युद्ध के दौरान यानी झेलम नदी पर जो आपका हाइड स्पीच का युद्ध होता है उसमें इसका प्रिय घोड़ा मारा जाता है किसका, तो सिकंदर का, और बुकाफेला। कौन सा घोड़ा, घोड़े का क्या नाम है, बुकाफेला। और इसी की याद में एक शहर को बसाता है जिसको बोलते हैं बुकाफेला शहर।
तो ये प्रश्न पूछा जाता है, बुकाफेला शहर किसकी याद में सिकंदर ने बसाया था? तो उसका प्रिय घोड़ा था बुकाफेला, उसकी याद में इसने बुकाफेला शहर बसाया था। आइए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। पोरस को हराने के बाद एक नगर की स्थापना करता है जिसको बोलते हैं निकाया नगर। कौन सा नगर दोस्तों? निकाया नगर। तो निकाया नगर की स्थापना बुकाफेला शहर किसने बसाए थे? तो ये दोनों दोनों बसाए गए किसके थे? तो ये सिकंदर महान के थे। आइए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। राजा पोरस का राज्य किन नदियों के मध्य था? तो झेलम और चिनाव नदी के मध्य में किसका राज पड़ता था? तो पोरस का। प्रश्न पूछा जाता है झेलम और चिनाव के मध्य किसका राज था? तो पोरस का। किसका था? पोरस का। कई बार प्रश्न पूछा गया है सिकंदर ने पोरस के बाद किन भारतीय राजाओं को या किन जातियों को हराया था? तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गौलंग निकाय और करु जातियों को हराया था किसने? सिकंदर ने, लेकिन पोरस को हराने के बाद। अब आगे ये प्रश्न पूछा जाता है, क्या होता है कि इस युद्ध में चूंकि सिकंदर काफ़ी समय से लड़ रहा होता है, कई साल से लड़ रहा होता है, तो कहने का मीन्स इसकी जो सेना होती है काफ़ी थक चुकी होती है और जब ब्यास नदी के को पार करना चाहती है तो अधिकतर सैनिक ये कहते हैं कि हम इस नदी को पार नहीं कर पाएंगे और इस वजह से सिकंदर अपनी सेना को भारत से वापस कर देता है और कहता है कि कुछ जलमार्ग के द्वारा कुछ थल मार्ग के द्वारा वापस जाएंगे। तो प्रश्न पूछा जाता है किस नदी को पार नहीं किया था सिकंदर की सेना ने? तो वो कौन सी नदी है? ब्यास नदी। कौन सी नदी? ब्यास नदी। आइए सिकंदर का जो जहाजी बेड़े एडमिरल होता है उसको बोलते हैं नियारकस, यानी नियारकस जहाजी बेड़े का एडमिरल था। एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछा गया है कि सिकंदर का जो जल मार्ग द्वारा जाने वाला जो एडमिरल था उसका क्या नाम था? तो नियारकस। इस इसी के नेतृत्व में सिकंदर ने जल सेना को झेलम नदी के माध्यम से वापस किया और थेल थल सेना को क्रेटेरस के नेतृत्व में वापस कर दिया। यानी सेनाओं को दो भागों में बांट देता है, एक तो जल सेना और थल सेना। तो जल सेना को कौन संभालता है? नियारकस संभालता है, जबकि थल सेना को कौन संभालता है? तो क्रेटेरस। और क्रेटेरस के साथ ही चूंकि किसकी वापसी होती है? सिकंदर की वापसी होती है। सिकंदर भारत में कितने महीने तक रहा? तो कुल टोटल ये युद्ध के दौरान कह सकते हैं कितने महीने भारत में रुका, तो ये ओनली 19 महीने। एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि सिकंदर का राजवैद्य कौन था? कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि सिकंदर महान का राजवैद्य कौन था, तो कैसियस। कौन था? कैसियस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम की दृष्टि से प्रश्न है दोस्तों। और सिकंदर जब वापस लौट रहा होता है तो बेबीलोनिया में 323 बीसी में सिकंदर की मृत्यु कहाँ होती है? बेबीलोनिया में। और बेबीलोनिया कहाँ? बगदाद का हिस्सा है, यानी बेबीलोनिया बगदाद में पड़ता है। और इसकी मृत्यु कहाँ हुई थी? तो बेबीलोनिया में तीन सौ तेईस। और इसे दफना दिया जाता है सिकंदरिया में। कहाँ पर? सिकंदरिया में, जो कि कहाँ पर है? अफगानिस्तान। मतलब सिकंदर एक ऐसा व्यक्ति था जिसका जन्म कहीं होता है, मृत्यु कहीं होती है और साथ ही साथ दफनाया किसी दूसरी जगह। तो जन्म कहाँ होता है? मकदूनिया में, जबकि मरता कहाँ है? तो बेबीलोनिया में। मृत्यु कहाँ पर होती है? बेबीलोनिया में। कब होती है? तो तीन सौ तेईस, तीन सौ तेईस बीसी में। और इसको अंतिम संस्कार यानी कह सकते हैं इसे दफनाया कहाँ जाता है? तो सिकंदरिया में। एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, सिकंदर की जीवनी कौन सी है? तो ओनोसिक्रेटियस। ओनोसिक्रेटियस जीवनी किसकी है? तो सिकंदर महान की। अन्य तथ्यों की बात कर लेते हैं। अन्य तथ्यों में भारतीय भूभाग पर सिकंदर की अंतिम विजय किस राज्य के विरुद्ध थी? ये प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में, तो पाटर राज्य के विरुद्ध। यानी अंत, अंतिम में सिकंदर की विजय किसके खिलाफ, किस राज्य के खिलाफ थी? तो पाटर राज्य के खिलाफ। आइए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। तक्षशिला का जो शासक होता है अम्बी, जो आत्मसमर्पित कर देता है सिकंदर के सामने, उसका राज्य किन दो नदियों के मध्य में पड़ता है? तो दो नदियां थी, सिंधु और झेलम नदी। सिंधु और झेलम नदी के मध्य में किसका राज्य था? तो अंबिका था। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और झेलम और चिनाव नदी के मध्य में किसका राज्य था? तो आपको पता होना चाहिए पोरस का था। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और कई बार एग्जाम में पूछे गए और पूछे जाने के चांसेस भी आने वाले एग्जाम्स में है। तो यहाँ पर हम लोगों ने डिस्कस किया, क्या क्या डिस्कस किया, आइए देख लेते हैं एक बार। यानी सिकंदर कहाँ का शासक था? तो मकदूनिया का। इसके पिता का क्या नाम था? फिलिप था। और भारत में किस दर्रे से प्रवेश करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लगा लीजिए इंपॉर्टेंट, खैबर दर्रे से। नेक्स्ट बात कि हाइडेस्पीच का युद्ध कब हुआ था? तीन सौ छब्बीस बीसी में। किस नदी पर हुआ था? तो झेलम नदी पर हुआ था। और हाइडेस्पीच युद्ध को ही क्या कहा जाता है? व्यस्तता का युद्ध। नेक्स्ट बात की जाए, इसने दो शहर अपने बसाए थे भारत में, बुखाफेला शहर और निकैया नगर। ये बात आपको बड़े अच्छे से पता होगी, बुखाफेला उनका प्रिय घोड़ा था, उनकी याद में बुखाफेला शहर बसाया था। जबकि निकाया नगर को क्यों बसाया था? इसने पोरस को विजित किया था, इसलिए बसाया था। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, किसके मध्य राज्य पड़ता था? तो झेलम और चिनाव के मध्य किसका था? राजा पोरस का। सिकंदर ने पोरस के बाद किन जातियों को विजित किया? तो दो जातियां थीं, गौलंग निकाय और करु जातियां। आइए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। जो सेना थी किसकी? सिकंदर की, उसने उसने किस नदी को पार करने से मना कर दिया था? तो ब्यास नदी को। किसको? ब्यास नदी को।
आइए बात करते हैं सिकंदर का राजवैद्य कौन था? तो कैसियस था। कौन था? काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम सुपर टेट के लिए। सिकंदर का राजवैद्य था कैसियस। नेक्स्ट प्रश्न की बात की जाए, इसकी मृत्यु कहाँ हुई सिकंदर की? तो बेबीलोनिया में। और इसका अंतिम संस्कार कहाँ किया गया था? सिकंदरिया में। और सिकंदरिया पड़ता है अफगानिस्तान में। और इसकी जीवनी का क्या नाम? इसकी जीवनी क्या सिकंदर की है? तो ओनोसिक्रेटियस। तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न डिस्कस किए और आने वाली एग्ज़ाम्स के लिए भी हम अच्छे अच्छे प्रश्नों को सम्मिलित करेंगे, अच्छे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और पढ़ते रहिए। और थैंक यू.